Hello everyone, welcome to my channel which is Learning Institute, and today I am going to discuss one of the most important topics of thermodynamics, which is Carnot's reversible engine. So इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि कैसे कार्नोट ने एक रिवर्सिबल इंजन को बताया था और बनाया था, और यूँ कहें कि ये एक आइडियल हीट इंजन था जो हीट से कन्वर्ट वर्क प्रोसेस को डिनोट करता है। तो चलिए हम देखते हैं किस तरीके से कार्नोट्स ने हीट रिवर्सिबल इंजन को एक्सप्लेन किया। तो इन्होंने एक साइक्लिक प्रोसेस को यूज़ किया, उसे हम बोलते हैं Carnot cycle. Carnot cycle. इस प्रोसेस के दौरान उन्होंने समझाया कि कैसे हीट टू वर्क हम कर सकते हैं, और ये एक ऐसा इंजन रहा जो आइडियल था और इसकी efficiency लगभग 100% थी, लगभग 100% इसकी efficiency थी। तो ये एक हाइपोथेटिकल मीडियम था। इसमें इन्होंने चार पार्ट इस्तेमाल किया। एक तो वर्किंग सबस्टेंस लिया था जिसके साइड्स इंसुलेटिंग थे, और यहाँ पे एक पिस्टन, यहाँ पे कुछ पार्ट रखा था, और ये है पिस्टन, इसको लिख सकते हैं फ्रिक्शनलेस पिस्टन। और जो ये साइड था वो नॉन कंडक्टिंग साइड्स, और इसका जो ये हिस्सा था निचला वाला ये कंडक्टिंग था, कंडक्टिंग, और इसको हम बोलते हैं वर्किंग सबस्टेंस, वर्किंग सबस्टेंस। उन्होंने एक पार्ट जो यूज़ किया था वो वर्किंग सबस्टेंस का था जो इंजन के तौर पे यूज़ हुआ। दूसरा उन्होंने कंसिडर किया था सोर्स, तो हम यही बना लेते हैं सोर्स।
कि इसका ये जो साइड था, ये वाला साइड कंडक्टिंग था, जिस तरह से ये है कंडक्टिंग, और ये सोर्स था जिसका टेम्परेचर T1 था, और ये और उसी तरीके से, और ये एक तरीके से परफेक्ट था जो पूरी की पूरी एनर्जी को वो, या यूँ कहें Q1 को वो सोर्स से T1 जो Q1 था, Q1 source का हीट था Q1, और उसको हम एट T1 working substance को दे सकते थे। तो ये परफेक्ट था, इसलिए ये सारा का सारा Q1 transfer करेगा वर्किंग सबस्टेंस को। नेक्स्ट उन्होंने यूज़ किया था सिंक, उसका टेम्परेचर T2 था जो सोर्स से कम था, लो था। तो ये काफ़ी हाई टेम्परेचर था, ये काफ़ी लो टेम्परेचर। तो सिंक उन्होंने यूज़ किया था जहाँ से वो हीट को रिजेक्ट करेंगे एट T2 Q2 reject होगा। और एक और पार्ट यूज़ किया था उन्होंने स्टैंड को। तो एक स्टैंड लिया था जो इंसुलेटिंग टाइप का है, तो कह सकते हैं इंसुलेटिंग स्टैंड। तो एक साइकिल यूज किया था इन्होंने, इसको हम यहाँ बना लेते हैं स्टैंड। तो साइकिलिंग कुछ इस तरीके से थी। So A to B, B to C और C से D, और यहाँ पर D होगा, D to A। तो ये एक पूरा साइक्लिक प्रोसेस था, A to B, B से C, C से D और D से A। A का जो पोजीशन था वो P1 V1 और B का P2 V2 और C P3 V3। उसी तरीके से D जो है वो ये था P4 P4 V4। तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा V3 V2 V4 वो था V1। इसे हम कुछ नया नाम भी दे सकते हैं यहाँ पे, जैसे E, F, G और H। तो सबसे पहले उन्होंने क्या किया, जो वर्किंग सबस्टेंस था या सिलेंडर कहें तो सिलेंडर को सबसे पहले उन्होंने सोर्स पर रखा, सोर्स Q1 पर, सोर्स Q1 पे रखा। तो जो वर्किंग सबस्टेंस था वो इससे हीट लेता है Q1, और Q1 लेने के बाद दूसरा प्रोसेस ये है कि हम प्रेशर को डिक्रीज़ करते जाएंगे। प्रेशर को जैसे जैसे हम डिक्रीज़ करेंगे वॉल्यूम में इंक्रीज़ आएगा, जैसे जैसे प्रेशर को हम डिक्रीज़ कर रहे हैं वैसे वैसे वॉल्यूम में इंक्रीज़ आ रहा है। तो वॉल्यूम हमारा बढ़ के V1 to V2 हो गया, और यहाँ पे एक्सपेंड हो रहा है, हमारा वॉल्यूम बढ़ रहा है, V1 से V2 हो गया, यानी हम इधर की तरफ बढ़ रहे हैं तो वॉल्यूम में चेंज आ रहा है और एक्सपेंशन हो रहा है। इसलिए यहाँ पे वर्क डन होगा, work done by the system, work done by the system कितना वर्क डन होगा, सपोज W1, सो ये हो जाएगा वॉल्यूम हमारा V1 to V2 और PdV। अब यहाँ से हम P को चेंज कर सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि आइसोथर्मल प्रोसेस में इक्वेशन होता है ideal gas equation PV equal RT, और इसको लिख सकते हैं P equal RT by V। और यहाँ पे चूँकि टेम्परेचर T1 है और यहाँ टेम्परेचर T2 है, तो A से B हमने हीट लिया है यहाँ से सोर्स से, और इसका टेम्परेचर T1 था, तो ये जो प्रोसेस है वो T1 होगा, T1 temperature पे होगा। और ये जो प्रोसेस है इसको हम बोलते हैं आइसोथर्मल प्रोसेस, आइसोथर्मल प्रोसेस, क्योंकि ये कांस्टेंट टेम्परेचर पे हो रहा है। हमने प्रेशर को रिलीज़ किया है तो उस दौरान टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा। ये दूसरा प्रोसेस होता है एडियाबैटिक, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे अभी। सो PdV, तो ये हो जाएगा V1 to V2 और P को लिख सकते हैं RT by V और ये dV। इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा RT, और यहाँ पे टेम्परेचर हमारा T1 है इसलिए हम यहाँ T1 ले लेंगे, तो ये हो जाएगा RT1 और ये log V है तो ये हो जाएगा log V, और लिमिट लगाएंगे हम V1 to V2, तो ये फाइनली हमें मिलेगा RT1 log V2 by V1। Clear? So work done by the system during the process A to B, A to B में हमें वर्क डन मिल रहा है RT1 log V2 by V1। तो ये पहला प्रोसेस था जहाँ पे हमने वर्किंग सब्सटेंस को सोर्स के ऊपर रखा, तो वर्किंग सब्सटेंस सोर्स से Q1 heat लेता है और then हम प्रेशर को इन डिक्रीज़ करते हैं। डिक्रीज इस तरह से करेंगे, यहाँ से हम बाट को उठा लेंगे, जैसे ही बाट को उठाएंगे तो ये पिस्टन ऊपर चला जाएगा, जब पिस्टन ऊपर जाएगा तो ये पोजीशन कहीं यहाँ आ सकती है इस तरीके से, तो वॉल्यूम में चेंज होगा, वॉल्यूम जो इतने में था वो वॉल्यूम इतने में हो जाएगा, यानी एक्सपेंशन होगा। और जब भी कभी एक्सपेंशन होता है तो वर्क डन होता है बाय the system. सो इस प्रोसेस में जो वर्क डन आया ये RT1 log V2 by V1, इसको हम लिख सकते हैं 1। उसी तरीके से जब हम B से C पे आते हैं तो ये प्रोसेस यहाँ पे होता है, वर्किंग सब्सटेंस को हम स्टैंड के ऊपर रखते हैं और चूँकि स्टैंड हमारा इंसुलेटिंग है तो इंसुलेटिंग होने की वजह से ना तो ये हीट को देता है ना ही हीट लेता है। तो यहाँ पे जो वर्क डन होता है B से C में वो इंटरनल एनर्जी की वजह से होता है। एक ही बार हमने Q1 लिया है सोर्स से, तो यहाँ जो B से C work done होता है वो इंटरनल एनर्जी को यूज करके होता है। जब इंटरनल एनर्जी को यूज करके होता है तो उसका एनर्जी जो है लॉस होता है इंटरनल एनर्जी में, और जिसकी वजह से टेम्परेचर डिक्रीज़ हो जाता है। सो C पर आते आते इसका टेम्परेचर डिक्रीज़ होके T2 हो जाता है। और इस प्रोसेस में जो वर्क डन होगा उसको भी हम निकाल सकते हैं इसी तरीके से। तो जो W2 होगा हम यहीं पे देख लेते हैं, इस W1 को यहाँ लिख लेते हैं। So W1 equal to RT1 log V2 by V1। देखिए W2 में क्या होगा, यहाँ भी work done by the system W2, और जो वॉल्यूम का एक्सपेंशन है वो V2 से V3 है, यहाँ V2 है और एक्सपेंड होके V3 हो गया। B पर वॉल्यूम V2 और C का वॉल्यूम V3 है, तो यहाँ हो जाएगा हमारा V2 और यहाँ पे V3। सो ये हो जाएगा सिंपली V2, ये हो जाएगा V3। अब यहाँ हम P को चेंज करेंगे उसी तरीके से जैसे हमने आइडियल में किया था, लेकिन एडियाबैटिक का इक्वेशन कुछ और होता है। एडियाबैटिकली इक्वेशन होता है PV power gamma equal constant. तो यहाँ से अगर हम कांस्टेंट को मान लेते हैं K, तो P हो जाएगा K upon V power gamma. तो इसको हम सब्स्टिट्यूट करते हैं यहाँ पे K upon V power gamma dV, फिर K यहाँ से बाहर हो जाएगा और इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो हमें मिलेगा V power minus gamma plus 1 upon 1 minus gamma, और लिमिट हो जाएगी V2 to V3। Clear.
फिर इसको हम लिमिट चेंज करेंगे तो ये आएगा k upon 1 minus gamma. So limit हम पुट करेंगे, so V3 minus gamma plus 1, then second lower limit minus gamma plus 1। Clear? V3 minus gamma plus 1 minus V2 minus gamma plus 1, तो ये हमें मिलेगा k upon 1 minus gamma, और इसको हम लिख सकते हैं V3 upon V3 power gamma, और ये माइनस हो जाएगा V2 upon V2 power gamma, क्योंकि यहाँ पे गामा माइनस था, माइनस गामा प्लस 1, सो एक पावर हम ऊपर ले रहे हैं और दूसरा नीचे, तो V2 का पावर 1 ऊपर है और V2 का पावर गामा नीचे, यहाँ है V3 का पावर 1 ऊपर और V3 का पावर गामा नीचे, तो ये मिलेगा हमें k upon 1 minus gamma, और k upon इस k को हम अंदर ले जाते हैं 1, तो ये हो जाएगा k V3 upon V3 power gamma minus k upon V2 power gamma, और ये हो जाएगा V2। इसको लिख सकते हैं 1 अपॉन 1 माइनस गामा, और k upon V3 power gamma हो जाएगा P3, so P3 V3 minus P2 V2। यहाँ से अगर हम P1 V1 लिखेंगे तो क्या आएगा, P2 V2 भी लिख सकते हैं, P2 V2 power gamma, और उसी तरीके से यही k हमारा इक्वल हो जाएगा P3 V3 power gamma. So k upon V3 gamma लिखेंगे तो हमें P3 मिलेगा। तो वहीं से हमने लिखा है इस टर्म को k upon V3 power gamma is P3 and k upon V2 power gamma is P2। उसके बाद हम यहाँ चेंज कर सकते हैं 1 upon 1 minus gamma, P3 V3 को लिख सकते हैं हम R, और C का पॉइंट है ये, C position C है, तो यहाँ का टेम्परेचर था T2, so R T2 minus R T1, R common हो जाएगा 1 minus gamma equals T2 minus T1। तो W2 हमारा आ रहा है R upon 1 minus gamma T2 minus T1। तो हम इसको लिख लेते हैं यहाँ पे W2 equal R upon 1 minus gamma T2 minus T1। इसके बाद हम वर्किंग सबस्टेंस को सिंक के ऊपर रखते हैं, जो हमारा सिंक था टेम्परेचर T2 पे, और ये कुछ इस तरीके से था कि एनी अमाउंट ऑफ हीट हम रिजेक्ट कर सकते हैं यहाँ से, जितना भी हीट हम रिजेक्ट करना चाहें, क्योंकि ये बहुत लो टेम्परेचर था, इनफाइनाइटली लो टेम्परेचर या इनफाइनाइटेसिमल लो टेम्परेचर कह सकते हैं। यानी इतना लो था कि हम इसे कितनी भी अमाउंट हीट की हो उसको हम रिजेक्ट कर सकते हैं। उसी तरीके से जो सोर्स था उसे हम कितनी भी अमाउंट ऑफ हीट ले सकते थे, तो जितना भी चाहें हम वहाँ से ले सकते थे। तो जब हम इसको इसके ऊपर रखेंगे, वर्किंग सब्सटेंस को सिंक के ऊपर, जब सिंक के ऊपर रखते हैं और फिर प्रेशर को धीरे धीरे इंक्रीज़ करते हैं, तो प्रेशर को जब हम धीरे धीरे इंक्रीज़ करेंगे C से D के तरफ, तो वॉल्यूम में कंप्रेशन हो रहा है, तो एक्सपेंशन के बजाय यहाँ पे कंप्रेशन है, V3 से V4 हो रहा है और वॉल्यूम हमारा डिक्रीज़ कर रहा है। तो इस प्रोसेस में work done on the system होगा और W3 हमारा आएगा। तो W3 हम लिख सकते हैं उसी तरीके से V3 to V4, so V3 to V4 PdV, और ये हो जाएगा। तो इसको हम चाहें तो डायरेक्ट लिख लें, जिस तरीके से ये आइसोथर्मल प्रोसेस था उसी तरीके से ये भी प्रोसेस आइसोथर्मल है, क्योंकि यहाँ पे हीट इन्वॉल्व है, हीट का ट्रांसफ़र यहाँ पे है, तो इस दौरान टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा। तो इसको भी हम इसी तरीके से लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा RT2 log, यहाँ पे क्या था आइसोथर्मल में V2 by V1 है, तो यहाँ पे V4 by V3 हो जाएगा। क्लियर? जिस तरीके से फर्स्ट प्रोसेस में W1 R T1 log V2 by V1 है, तो यहाँ का टेम्परेचर T1 था, यहाँ का टेम्परेचर T2 है, log V2 by V1, सो ये हो जाएगा V4 by V3। तो ये हो गया हमारा थर्ड प्रोसेस का वर्क डन। सिमिलरली हम प्रोसेस 4 के लिए लिख सकते हैं। तो जो प्रोसेस 4 है D2A, उसमें हम क्या करते हैं, फिर से वर्किंग सबस्टेंस को स्टैंड के ऊपर रखेंगे, जो इंसुलेटिंग स्टैंड था हमारा, इसी के ऊपर हम फिर से रखेंगे तो फिर से जो प्रोसेस है वो एडियाबैटिक हो जाएगा। और इस दौरान भी हम प्रेशर को इंक्रीज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पे प्रेशर को इंक्रीज़ कर रहे हैं और बाहर से हीट को हम रिजेक्ट भी नहीं कर रहे हैं। तो होगा क्या कि इस सिस्टम का टेम्परेचर इंक्रीज़ कर जाएगा और सिस्टम का टेम्परेचर इंक्रीज़ करके T2 से T1 हो जाएगा, यानी हम वापस A पर आ जाएंगे, प्रोसेस साइक्लिक हो जाएगी, साइक्लिक प्रोसेस पूरा हो जाएगा। तो W4 होगा हमारा from D to A। So work done on the system from D to A ये हो जाएगा W4 equal V4 to V1 PdV। अब इसको हम उसी तरीके से लिख सकते हैं जैसे हमने एडियाबैटिक प्रोसेस में निकाला था B से C। तो ये हो जाएगा simply R upon 1 minus gamma और ये हो जाएगा, तो ये हुआ था T2 minus T1, यानी यहाँ T2 और ये T1, तो ये हो जाएगा T1 minus T2। So this is T1 minus T2, clear. R 1 minus gamma of T1 minus T2, यहाँ पे T2 minus T1 था, तो ये हो गया W4। तो अब हम नेट वर्क डन निकालेंगे कि हम चारों प्रोसेस में कितना वर्क डन किए हैं और कितना हीट लिए हैं, उसके हिसाब से हम efficiency कैलकुलेट कर सकते हैं। तो net work done by the working substance W equal W1 plus W2 plus W3 plus W4। W1 है हमारा RT1 log V2 by V1 and then W2 R upon 1 minus gamma T2 minus 10 and then plus this is RT2 log V4 upon V3 और लास्ट है R upon 1 minus gamma T1 minus T2। तो ये है चारों प्रोसेस का वर्क डन। तो यहाँ पे ये टर्म और ये टर्म कैंसिल हो रहा है, क्लियर। तो यहाँ से बच रहा है RT1 log V2 by V1, और इसको हम अगर माइनस करें तो लिख सकते हैं RT2 log V3 by V4। V3 ऊपर और V4 करेंगे तो यहाँ पे माइनस साइन आ जाएगा। ये हो गया W। इसको हम कोई क्वेश्चन मान लेते हैं, क्वेश्चन 5। क्लियर। तो ये था हमारा टोटल वर्क डन इस पूरी साइकिल में A to B, B to C, C to D। इसको हम एरिया वाइज भी दिखा सकते हैं, जैसे W1 हमारा था यहाँ से यहाँ तक, तो ये हो जाएगा एरिया ऑफ यहाँ से A B और यहाँ G और E। जो वर्क डन होगा वो ये वाला A B G और E। So area of A B G और E। उसी तरीके से हम W2 भी दिखा सकते हैं। तो W2 वाला जो वर्क डन था हमारा BC, सो इसको लिख सकते हैं area of BC HG, so area of BC HG। इसी तरीके से हम अदर भी दिखा सकते हैं। अब यहाँ पे हम ये देखेंगे कि कितना अमाउंट ऑफ हीट यहाँ पे यूज्ड हुआ है। So net amount of heat, तो मान लेते हैं Q, तो ये हुआ है Q1 minus Q2, क्योंकि हमने सोर्स से Q1 heat लिया था और Q2 heat reject कर दिया था, तो जो हमारा वर्क डन हुआ है वो इसी Q से हुआ है, यानी Q1 minus Q2 से। तो एक तरीके से ये जो Q है वो इक्वल है Q1 minus Q2। सो ये पार्ट शो कर रहा है Q1 को और ये पार्ट शो कर रहा है Q2 को। तो हम कह सकते हैं Q1 is RT1 log V2 by V1 minus RT2 log V3 by V4। ये Q2 की तरफ वर्क कर रहा है। तो अगर हम यहाँ पे efficiency निकालना चाहें तो कुछ इस तरीके से निकाल सकते हैं, useful work done upon heat input. तो कितना हमने वर्क डन किया और कितना हीट इनपुट में लिया गया था, तो इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं W upon Q या Q1, हमने Q1 heat लिया था, तो efficiency हमारी ये हो जाएगी। इसको हम फाइंड करेंगे फाइनली ये कितना आएगा। तो इससे पहले हम थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं कि B और C जो था वो सेम एडियाबैटिक में है और इधर A और D same adiabatic में है। तो इसे भी हम दिखा सकते हैं। तो since B and C are at same adiabatic या और at Adiabatic process, so we can write T1 V2 power gamma minus 1 equal T2 V2 power gamma V3 होगा। यहाँ पे V3, चूँकि C का वॉल्यूम V3 है और B का वॉल्यूम V2 है, और हम जानते हैं कि ये expression होता है T और V में एडियाबैटिक प्रोसेस में TV power gamma minus 1 equal to constant. ये एडियाबैटिक प्रोसेस में T और V के बीच रिलेशन होता है, तो वहाँ से हमने इसको लिखा है। तो यहाँ से हम फाइंड कर सकते हैं T2 या यूँ कहें T1 by T2 equal to V3 by V2 power gamma minus 1। इसको इक्वेशन डाल लें 6। उसी तरीके से D और A same adiabatic point पे है, D और A, तो D और A के लिए हम लिख सकते हैं, तो similarly for the point A and D we can write, लिख सकते हैं हम T1 और यहाँ का वॉल्यूम है V1, so T1 V1 power gamma minus 1 equal to T2 V4 power gamma minus 1। तो यहाँ से हमें मिलेगा T1 by T2 is equal to V4 by V1 power gamma minus 1। ये हो गया इक्वेशन 7। तो अगर इक्वेशन 6 और 7 को देखें तो लेफ्ट साइड हमारा सेम है, तो राइट भी सेम होगा, यानी V3 by V2 is equal to V4 by V1। तो यहाँ हम लिख सकते हैं, तो पहले वाले में हमारा आया था यहाँ पे V3 by V2, so V3 by V2 is equal to V4 by V1, या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं V3 by V4 equal V2 by V1। Clear? So V3 by V4 equal V2 by V1। अब इसको हम अगर इक्वेशन 5 में यूज़ करें तो W equal R T1 log V2 by V1 minus R T2 log, यहाँ पे हम V3 by V4 को लिख सकते हैं V2 by V1, यहाँ से आर हमारा कॉमन हो जाएगा, R T1 minus T2 और log V2 by V1। तो ये वर्क डन आ गया हमारा W R T1 minus T2 log V2 minus V1। तो एक तो हमारा फ्रीक्वेंसी, हमारा efficiency जो था वो यहाँ से आ जाएगा, W है Q1 minus Q2 और अपॉन Q1। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा 1 माइनस Q2 by Q1। हम यहाँ लिख लेते हैं eta equal to 1 minus Q2 by Q1। तो ये expression है efficiency के लिए, तो इसे बोलते हैं efficiency of Carnot's engine, Carnot reversible engine. अब इस टर्म को हम टेम्परेचर में भी निकाल सकते हैं, जैसे efficiency हमने निकाला है हीट के फॉर्म में। तो ये एक चीज़ यहाँ दिख रहा है कि ये केवल डिपेंड कर रहा है किस पे, सोर्स से हमने कितना हीट लिया और कितना सिंक को रिजेक्ट किया। ये बिल्कुल भी डिपेंड नहीं कर रहा है कि हमारा हीट इंजन कैसा था या वर्किंग सबस्टेंस कैसा था, ये उस पर डिपेंड नहीं करता। यहाँ पे ऐसा कोई टर्म नहीं है। तो यह सिंपली केवल डिपेंड कर रहा है कितना हमने सोर्स से लिया और कितना सिंक को दिया, Q1 Q2। और एक और फॉर्म हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं efficiency के लिए, वो ये है ईटा इक्वल W, formula है हमारा basic W upon Q1। This is efficiency W equal eta equal W upon Q1। तो इस W की जगह अगर हम इक्वेशन 5 को रिप्लेस करें या इसको, ये हमारा इक्वेशन 7 या 8 जो भी हो, सो ये था R T1 minus T2 log V2 by V1। W temperature के टर्म में R T1 minus T2 into log V2 by V1 upon में जो Q1 है वो Q1 कितना है, Q1 हमारा ये टर्म था R T1 log V2 by V1, so R T1 log V2 by V1। तो इस तरीके से जो हमारा efficiency आएगा वो टेम्परेचर के टर्म में आएगा, और वो ये है eta equal T1 minus T2 upon T1, या इसको लिख सकते हैं 1 minus T2 by T1। So eta equal 1 minus T2 by T1। तो ये है efficiency of Carnot's engine. तो इस तरीके से उन्होंने ये भी दिखाया कि वो सिर्फ टेम्परेचर पर डिपेंड करता है या फिर वो हीट पे डिपेंड करता है। और ये एक आइडियल इंजन था, आइडियल हीट इंजन था, तो इसमें कोई भी लॉस नहीं रहा और ये लगभग 100% रहा। हालांकि प्रैक्टिकली ऐसा कुछ पॉसिबल नहीं है कि हम कहीं ऐसा सोर्स बना सकें जो 100% हीट को वर्क में चेंज करा सके और उस तरीके से हम सोर्स से पूरा का पूरा Q1 ले लें और Q2 को उस तरह से परफेक्टली रिजेक्ट कर पाएँ। तो ये सारा प्रोसेस एक हाइपोथेटिकल था, ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि ये सारी चीज़ें प्रैक्टिकली भी पॉसिबल हों और नहीं हुई हैं अभी तक। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे कार्नोट्स थ्योरम के बारे में। तो thanks for watching video, thank you.